Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो हमने 59 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। हम लोग कर रहे हैं चैप्टर नंबर सिक्स जिसमें राजस्थान के प्रमुख दुर्ग चल रहे हैं। तो दुर्गों से संबंधित जो है वो टॉपिक जो है वो आपका इन क्वेश्चन आंसर से कंप्लीट हो जाएगा आज, और नेक्स्ट वीडियो हम राजस्थान के प्रमुख मंदिर जो है वो करेंगे। जालौर का किला कहाँ स्थित है? जालौर का किला कहाँ स्थित है? तो यह किला जो है वह सोनगिरी पहाड़ी पर सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, जालौर का किला सोनगिरी सोनगिरी पहाड़ी पर सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन 61 है, जालौर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? तो जालौर दुर्ग का निर्माण जो है वह कराया प्रतिहारों ने। ठीक है, तो गागरोन का किला जो है वह किसने बनवाया था? परमार शासकों ने। और जालौर दुर्ग का निर्माण जो है करवाया प्रतिहार शासकों ने। 62 क्वेश्चन है, जालौर दुर्ग के संदर्भ में शिलालेखों में किस नाम से उत्कीर्ण है? जालौर दुर्ग का नाम जो है वह शिलालेख में हमें किन नामों से मिलता है? तो देखिए ये मिलता है हमें जबालीपुर और मिलता है सुवर्णगिरी। ठीक है, जालौर दुर्ग का जो है शिलालेखों में नाम मिलता है जबालीपुर और सुवर्णगिरी। ठीक है, क्योंकि सुवर्णगिरी यह सोनगिरी पहाड़ी पर है इसीलिए सुवर्णगिरी नाम इसका पड़ा। नेक्स्ट है 63 क्वेश्चन, जैसलमेर का किला किस पहाड़ी पर स्थित है? जैसलमेर का किला किस पहाड़ी पर स्थित है? तो यह किला जो है वह त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है। किस पर स्थित है? त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है। अगला है, किस किले के लिए कहा जाता है कि यहाँ पहुँचने के लिए पत्थर के पैर, लोहे का शरीर व घोड़े पर सवार होकर पहुँचा जा सकता है? तो ऐसा कथन जो है वह किस किले के लिए कहा गया है कि जिसके लिए पत्थर के तो पैर होने चाहिए और लोहे का शरीर होना चाहिए और घोड़े पर सवार होकर ही यहाँ पहुँचा जा सकता है। तो देखिए आंसर है जैसलमेर का किला, जिसे कि सोनार का किला भी कहते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये test में पूछा गया था, किसी एग्जाम में पूछा गया था, तो वहाँ पर ऑप्शन में लोहागढ़ का किला भी था। तो बच्चों ने लोहागढ़ जो है वह समझकर किया, क्योंकि ये विशेषताएँ जो है वह इसी तरीके की दिखाई दे रही हैं कि पहुँचने के लिए पत्थर के पैर चाहिए, लोहे का शरीर चाहिए, घोड़े पर सवार होकर पहुँचा जा सकता है। तो किला जो है वह लोहागढ़ का किला नहीं है, आंसर है जैसलमेर का किला। जैसलमेर के किले का निर्माण किसने करवाया? जैसलमेर के किले का निर्माण किसने करवाया? तो भाटी शासक राव जैसल ने करवाया। ठीक है, ये आप पढ़ चुके हैं जैसलमेर के किले का निर्माण किसने करवाया था? 1155 ईस्वी में भाटी शासक राव जैसल ने।
नेक्स्ट है सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन, लोहागढ़ का निर्माण किसने करवाया? लोहागढ़ का निर्माण जो है वह किसने करवाया? तो इसका निर्माण जो है वह भरतपुर के महाराजा सूरजमल ने करवाया 1733 ईस्वी में, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि एक है लोहागढ़ और एक है जैसलमेर का किला। और यदि लाइन आ जाती है कि किस दुर्ग के बारे में कहा गया है कि जहाँ पहुँचना है तो पत्थर के पैर होने चाहिए, लोहे का शरीर होना चाहिए, घोड़े पर सवार होकर पहुँच सकते हैं वहाँ, तो वह किस किले की बात थी? सोनार के किले की, जैसलमेर के किले की बात थी, ठीक है, लोहागढ़ के किले की बात नहीं थी। लोहागढ़ किले के प्रवेश द्वार पर निर्मित दरवाजे को कौन दिल्ली से भरतपुर लेकर आए थे? तो यहाँ का जो दरवाजा है लोहागढ़ किले के प्रवेश द्वार का, तो उसे दिल्ली से भरतपुर लेकर आए थे महाराजा जवाहर सिंह। महाराजा जवाहर सिंह जो है वह दिल्ली से भरतपुर लेकर आए थे लोहागढ़ किले के प्रवेश द्वार पर जो दरवाजा है। कौन से अंग्रेज अफसर ने 1805 ईस्वी में विशाल सेना व तोपखाने के साथ पाँच बार लोहागढ़ किले पर चढ़ाई करने के चढ़ाई करने का प्रयास किया, लेकिन फिर भी वह असफल हुआ? तो वह कौन सा अंग्रेज अफसर था? तो वह था लॉर्ड लेक, ठीक है, याद रखना है, लॉर्ड लेक था। तो आज हमने छोटे-छोटे से बातें जो हैं वह किलों के बारे में की, जो कि आपके लिए जरूरी थी। जालोर का किला जो है वह सोनगिरी पहाड़ी पर सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। वहीं हमने जैसलमेर किले की बात की जो कि त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है, ठीक है। और उसके बाद हमने बात की लोहागढ़ का किला। लोहागढ़ का किला जो है वह महाराजा सूरजमल जो कि भरतपुर के शासक थे, इन्होंने बनवाया था। और जैसलमेर किले का निर्माण राव जैसल ने किया था, ठीक है। और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट लाइन है कि पत्थर के पैर, लोहे का शरीर, घोड़े पर सवार होकर पहुँचा जा सकता है, तो वह है जैसलमेर का किला। तो इन चीजों को आप लोग याद रखिएगा। किले से संबंधित टॉपिक जो है वो आपका पूरा होता है। नेक्स्ट वीडियो हम सिक्स क्लास को ही करेंगे जिसमें हम मंदिर के बारे में पढ़ेंगे। देखिए जैसे कि फर्स्ट चैप्टर जो था वो काफी बड़ा था, उसके बाद चैप्टर छोटे-छोटे थे, ठीक है। इसी तरीके से सिक्स चैप्टर जो है वो आपका बड़ा है, जिसमें सबसे बड़ा टॉपिक जो है वो राजस्थान के प्रमुख दुर्ग, ये आपका कंप्लीट हो चुका है। मंदिर का इसी तरीके से एक वीडियो आएगा और आपका ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मिलते हैं इसी तरीके से। Thank you.